हेलो दोस्तों, welcome back with the new video. दोस्तों आज की वीडियो में मैं बात करूंगा आपसे पीएनबी के स्टॉक के बारे में। इसका हम लोग एक टेक्निकल एनालिसिस देखेंगे, देखते हैं इसमें हमें सपोर्ट जोन्स कहां पर देखने को मिल रहे हैं और रेजिस्टेंस जोन्स कहां पर देखने को मिल रहे हैं, जिससे हमें ये पता लग सके कि आने वाले दिनों में इसका प्राइस मूवमेंट किस तरीके का रह सकता है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करूंगा। उसके पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। इसके अलावा अगर आपका कोई भी सवाल है इस वीडियो के रिगार्डिंग या फिर स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे ज़रूर पूछना, आपको उसका रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अभी मैंने ट्रेडिंग व्यू के टर्मिनल पे पीएनबी का चार्ट ओपन कर रखा है एंड इसको यहाँ पर मैंने डेली टाइम फ्रेम पे सेट किया है। इसकी जो अभी करंट मार्केट प्राइस चल रही है वो एक सौ उन्नीस रुपये साठ पैसे चल रही है एंड इसका जो फिफ्टी टू वीक हाई बना था वो था one hundred forty two rupees ninety पैसा पे, जो कि तीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को बना था। एंड अगर आप वहां से इसकी करंट मार्केट प्राइस को कंपेयर करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि स्टॉक अपने फिफ्टी टू वीक हाई से अभी करीबन सोलह परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा है। अभी क्या हो सकता है आने वाले दिनों में ये थोड़ा सा और करेक्ट हो सकता है, और कितना करेक्ट हो सकता है चलिए वो देख लेते हैं। तो देखते हैं इसमें हमें सबसे पहला सपोर्ट जोन कहां पर देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों अभी करंट मार्केट प्राइस के हिसाब से जो हमें इसमें सबसे पहला सपोर्ट जोन देखने को मिल रहा है वो है हमारा वन हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज़ के जोन पे। स्टॉक वन हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज़ तक आ सकता है एंड यहाँ पर से इसमें बढ़िया रिवर्सल पॉसिबल है। अभी बजट का दिन भी पास है, तो बजट के डेज में जो बैंक के स्टॉक्स होते हैं वो बहुत ही साइडवेज मूवमेंट दिखाते हैं। तो यहाँ पर ये जो एक सौ सोलह रुपये का जोन है, स्टॉक पॉसिबल है कि इस वाले जोन तक जब तक बजट नहीं आ जाता यहाँ तक आ सकता है एंड इसके बाद से इसमें एक अच्छा रिवर्सल पॉसिबल है। इस जोन के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर जब ब्रेकआउट हुआ था तो आप देख सकते हैं कि तेरह फरवरी को भी स्टॉक ने इसी जगह सपोर्ट लिया एक सौ सोलह रुपये के जोन पे। देन इसके बाद फिर से जब ये ऊपर जाता है, फिर लगातार जब नीचे आता है, तब आप देख सकते हैं यहाँ पर इसे पंद्रह मार्च और फिर बीस मार्च, ये दो दिन इसे एक सौ सोलह रुपये के जोन पर ही सपोर्ट मिला। देन इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जिस दिन इलेक्शन का रिजल्ट आना था उस दिन भी आप देख सकते हैं जो क्लोजिंग है इस स्टॉक की वो इसी वाले जोन के ऊपर ही हुई एंड यहाँ पर से स्टॉक में बढ़िया रिवर्सल आया। लेकिन उन्नीस जून के बाद से हमें यहाँ पर साइडवेज मूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो अभी स्टॉक के लिए ये जो सपोर्ट है एक सौ सोलह रुपये का जोन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट के तौर पर काम करेगा। अभी आप मुझे कमेंट करके बताइए क्या आपके पोर्टफोलियो में पीएनबी का स्टॉक है? अगर है तो आपने उसे किस प्राइस पर बाय किया था? ऐसा तो नहीं कि आपने उसे यहाँ पर फिफ्टी टू वीक हाई पे बाय किया है। अगर वहाँ पर बाय किया है तो अभी आपका यहाँ पर करीबन सोलह परसेंट का लॉस तो चल ही रहा होगा। बाकी अगर स्टॉप लॉस लेके एग्जिट हो गए होगे तब तो आपने बहुत ही बढ़िया स्ट्रेटजी यूज़ करी है। अभी दोस्तों अगर बजट में बैंकिंग स्टॉक्स के लिए कुछ खास न्यूज़ नहीं आती है एंड यहाँ पर नेगेटिव न्यूज़ आती है अगर बैंकिंग स्टॉक्स के लिए, तब यहाँ पर आपको और ज़्यादा करेक्शन देखने को मिल सकता है। एंड यहाँ पर ये जो एक सौ सोलह रुपये का जोन है जो कि सपोर्ट के तौर पर ऐड कर सकता है, इसका यहाँ पर अगर ब्रेकडाउन हो जाता है तो स्टॉक के लिए जो अगला सपोर्ट हमें देखने को मिल रहा है वो है दोस्तों एक सौ रुपये के जोन पे। एक सौ पाँच रुपये के जोन में आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टॉक को सबसे पहले एक बार रिजेक्शन मिला था। रिजेक्शन लेने के बाद यहाँ पर से जब रिवर्सल आता है तब आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से स्टॉक ने इस वाले जोन को एक सौ पाँच रुपये के जोन को यहाँ पर ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद यहाँ पर फिर हायर हाइस का फॉर्मेशन किया। तो एक सौ सोलह रुपये का जोन अगर यहाँ पर ब्रेक होता है तो स्टॉक के लिए अगला सपोर्ट एक सौ पाँच रुपये के जोन पे देखने को मिल रहा है। अगर इस वाले जोन का भी यहाँ पर ब्रेकडाउन होता है आने वाले दिनों में तो स्टॉक को अगला सपोर्ट हमें यहाँ पर 93 रुपीस के जोन पे देखने को मिल रहा है। ये जोन आप देख सकते हैं यहाँ पर एक रेजिस्टेंस के तौर पर काम किया था, जहाँ पर से स्टॉक को यहाँ पर रिजेक्शन मिलता है। बाद में जब इसका भी ब्रेकआउट हुआ तब आप देख सकते हैं इसकी भी रिटेस्टिंग होती है एंड रिटेस्टिंग होने के बाद स्टॉक में एक नया हाई बनता है। तो इसीलिए कह रहा हूँ अगर एक सौ पाँच रुपये का सपोर्ट जोन यहाँ पर ब्रेक होता है तो स्टॉक को यहाँ पर 93 रुपीज़ के जोन पे सपोर्ट देखने को मिल सकता है। अभी दोस्तों हम लोग यहाँ पर रेजिस्टेंस जोन की बात करेंगे, उसके पहले आप ये देख लीजिए तो इस स्टॉक ने जो ये रिजेक्शन पाया है वन हंड्रेड फोर्टी टू रुपीज़ के जोन पे, ये बहुत ही बड़ा एक ऊपर की तरफ से ट्रेंड लाइन है, वहाँ पर से रिजेक्शन देखने को मिला है। अभी मैं इस चार्ट को यहाँ पर मंथली टाइम फ्रेम पे सेट करूंगा तब आपको ये चीज़ बहुत ही क्लियरली देखने को मिल जाएगी। ये आप देख सकते हैं स्टॉक में दो हज़ार दस में जो स्टॉक है वो यहाँ पर टू हंड्रेड सिक्सटी फाइव रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा था। यहाँ पर सबसे पहले इसे रिजेक्शन मिला। देन इसके बाद स्टॉक को यहाँ पर दिसंबर 2014 में इस जगह से रिजेक्शन देखने को मिला था। तो अगर हम लोग ये दो पॉइंट जोड़ करके अगर ये ट्रेंड लाइन बनाएं तो आपको देखने को मिलेगा कि इसी ट्रेंड लाइन पर से स्टॉक को यहाँ पर अक्टूबर मंथ में भी एक रिजेक्शन देखने को मिला था एंड इसी ट्रेंड लाइन पर से स्टॉक को यहाँ पर अभी अप्रैल मंथ में भी रिजेक्शन देखने को मिला। तो यहाँ पर ये जो ट्रेंड लाइन है ये बहुत ही बड़े तरीके से इस जगह पे एक रेजिस्टेंस के तौर पर काम करती आ रही है। तो अभी हम लोग वापस से इसको पहले डेली टाइम फ्रेम पे सेट करते हैं एंड अभी हमको यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन और देखने को मिल रही है जो हम लोग यहाँ पर इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। अभी यहाँ पर आने वाले दिनों में स्टॉक को जब रिवर्सल मिलेगा तब स्टॉक के लिए जो सबसे पहला रेजिस्टेंस रहेगा वो दोस्तों ये वाली ट्रेंड लाइन रह सकती है। इस ट्रेंड लाइन पर से अगर ब्रेकआउट होता है स्टॉक में तब जो अगला रेजिस्टेंस रहेगा वो इसका 52 वीक हाई जोन रहेगा जो कि है अपना 142 रुपीस का जोन। यहाँ पर से स्टॉक को रिजेक्शन देखने को मिल सकता है एंड अगर इसका यहाँ पर ब्रेकआउट होता है तो ब्रेकआउट होने के बाद जब स्टॉक में रिवर्सल आएगा ना तब यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा तेजी देखने को मिलेगी आपको इस स्टॉक के अंदर। अभी हम लोग यहाँ पर अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो कैलकुलेट कर लेते हैं। मान लीजिए आप यहाँ पर करंट मार्केट प्राइस पर भी एंटर कर रहे हैं एंड आप अपना स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं करीबन तीन से चार परसेंट का। तो यहाँ पर जो आपका सबसे पहला टारगेट रहेगा वो इस ट्रेंड लाइन तक रह सकता है। हो सकता है by the end of July this month यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन को टच कर जाए तो यहाँ पर आपको करीबन दस परसेंट के रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। एंड अगर इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होता है तो स्टॉक के लिए जो अगला टारगेट है अपना वो 52 वीक हाई जोन रहेगा। तो यहाँ तक अगर स्टॉक रैली करता है तो आपको 19% के रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। एंड अगर इसका भी ब्रेकआउट होता है ना स्टॉक में तब आपको बहुत ही ज़्यादा रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। स्टॉक फिर उसके बाद यहाँ पर करीबन 100% तक की रैली आपको ऊपर की तरफ दिखा सकता है। तो फिलहाल कुछ इस तरीके से आने वाले दिनों में पंजाब नेशनल बैंक ट्रेड कर सकता है। बाकी आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।